सो हेलो, नमस्ते और सभी को राम राम। स्वागत करता हूँ आपका आपके इस चहेते यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है gardening info. तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करना तो बनता है, तो फटाफट कर दीजिए subscribe. तो चलो बढ़ते हैं अपने वीडियो की ओर। तो आपको थंबनेल देखकर पता लग ही गया होगा कि आज की इस वीडियो में हम एक पौधे पर नहीं तो तीन पौधे पर बात करेंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, गुलाब के पौधे की ग्रोथ काफ़ी बढ़िया हो रही है। पौधा अपने नए नए शूट निकाल रहा है। गुलाब का पौधा तभी अपने नए नए शूट को निकाल पाता है जब उसे fertilizer उचित मात्रा में दिया जाए। गुलाब की प्रॉपर केयर के ऊपर हमने बहुत से वीडियो में बात की है, आप चाहे तो उन वीडियो को देख सकते हैं। और अभी हाल ही में हमने गुलाब के प्रॉपर fertilizer के ऊपर बात की है कि गुलाब पर कलियों को लाने के लिए हमें क्या fertilizer देना चाहिए। और अभी गर्मियों के मौसम के चलते अपने मोगरे के पौधे पर भी कलियां बन रही है। अभी पौधे में मार्च एंड से लेकर जुलाई अगस्त तक अच्छे से फूल खिलते रहेंगे, क्योंकि मोगरा का सीज़न ही गर्मियाँ और बरसात होता है। इससे पहले कि मोगरे पर कलियां बनना शुरू हो जाए, उससे पहले ही हमें प्लांट को थोड़ा ट्रिम कर देना चाहिए, ताकि आगे निकलने वाली ब्रांचेस ज़्यादा से ज़्यादा हो। और ज़्यादा ब्रांचेस का होना मतलब ज़्यादा कलियाँ। और पौधे की ट्रिमिंग के साथ साथ हमें पौधे को कोई भी ऑर्गेनिक कंपोस्ट, जिसमें काउडंग हो गया और वर्मी कंपोस्ट, हमें पौधे को देना चाहिए। तो इसमें अगर आप चाहें तो पौधे को केमिकल fertilizer में आप नाइन एन पी के नाइनटीन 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 या फिर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स दे सकते हैं। तो जैसे कि मैंने आपके साथ शेयर भी किया था कि हमने किस प्रकार फरवरी के महीने में ही सभी पौधों को खाद दे दिया था। और यहाँ पर हमारे गुड़हल के पौधे की ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी हो रही है। हालांकि अभी पौधा छोटा है, पर पौधे पर कलियाँ काफ़ी अच्छी बन रही है। तो अभी गर्मियों के चलते गुड़हल का पौधा हो गया या फिर मोगरे का पौधा हो गया, सभी पौधे अच्छी ग्रोथ करते हैं और ग्रोथ के साथ-साथ पौधे पर खूब फूल भी खिलते हैं। तो पौधों पर फूल लाने के लिए हमें पौधों को fertilizer तो देना होगा, और अभी गर्मियों के चलते हम बहुत ज़्यादा पौधे को फर्टिलाइज़ भी नहीं कर सकते। तो ऐसे में आप कोई भी liquid fertilizer बनाकर अपने पौधों को दे सकते हैं। तो आपको अगर liquid fertilizer के ऊपर डिटेल वीडियो चाहिए तो आप कमेंट्स में मुझे ज़रूर बता सकते हैं।
तो अभी मोगरे के पौधे पर कलियाँ तो काफ़ी अच्छे से बन रही है, पर पौधा थोड़ा येलोइश दिखाई दे रहा है। तो इस समस्या का इलाज हमें करना होगा। इसके लिए हम हम मैग्नीशियम और एन पी के नाइनटीन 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 का इस्तेमाल करेंगे। मैग्नीशियम और एन पी के दोनों की मात्रा यहाँ पर हम एक एक ग्राम करके लेंगे और पौधे की मिट्टी में इसे अप्लाई करेंगे, ताकि जो भी पौधे पर थोड़ी बहुत येलोइश पत्तियाँ हमें दिखाई दे रही है वो ठीक हो जाए। हो सकता है अभी धूप बहुत तेज़ हो गई है तो पौधे के पुराने पत्ते थोड़े येलोइश दिखाई दे रहे हो, क्योंकि पौधे पर नई निकलती हुई पत्तियाँ ग्रीनरी के साथ निकल रही है। पर चलो, समस्या चाहे कोई भी हो, पर पौधे पर अभी कलियाँ बन रही है तो पौधे को थोड़ा fertilizer देना सही रहेगा। तो अभी गर्मियाँ धीरे-धीरे कर कर तेज़ हो रही है, तो हमें हमारे पौधों को तेज़ धूप से भी बचाना होगा, क्योंकि ये एक ज़रूरी काम है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो के साथ। तब तक देखते रहिए gardening info.